Good morning friends, welcome to Sarwodaya IAS. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPPCS 2022 के बारे में। NOTIFICATION कब आ रहा है, वैकेंसीज़ कितनी हैं, एग्ज़ाम PATTERN में क्या, एग्ज़ाम PATTERN क्या रहेगा और AFFAIRS को किस तरह प्रिपेयर किया जाए UPPCS का। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। देखिए, NOTIFICATION जो है वो नेक्स्ट वीक में आ जाएगा। नेक्स्ट वीक में आपका NOTIFICATION आ जाएगा। एग्ज़ाम डेट कैलेंडर इशू हो चुका है। एग्ज़ाम डेट आपकी ट्वेल्थ जून है। एग्ज़ाम डेट ट्वेल्थ जून है। NOTIFICATION नेक्स्ट वीक में आ जाएगा। बिफोर फिफ्टीन फेब आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद नंबर ऑफ़ VACACIES, देखिए जो NOTIFICATION के साथ लगभग two thousand two, two hundred vacancy है। जब NOTIFICATION आएगा तब टू हंड्रेड वैकेंसी है, लेकिन एग्ज़ाम रिजल्ट, प्रीलिम्स के रिज़ल्ट आने तक वैकेंसीज ऐड होती हैं। और ये आप मान के चलिए कि ये फाइव हंड्रेड के अराउंड होंगी, फाइव हंड्रेड प्लस बोल रहे हैं लोग, फाइव हंड्रेड के अराउंड होंगी, क्योंकि इलेक्शन ईयर है तो यहाँ पे वैकेंसीज ठीक ठाक आएँगी। तो आप लोग बिल्कुल वैकेंसीज की टेंशन ना लें और पढ़ाई करते रहें। वैकेंसीज फाइव हंड्रेड के ही आसपास होंगी या इससे ज़्यादा होंगी। इसके अलावा जो PATTERN की बात चल रही थी कि जो PATTERN चेंज होगा, उसका ड्राफ्ट जो था फ़िलहाल इस ईयर नहीं चेंज हो रहा है। ये ट्वेंटी टू उसी PATTERN पे होगा, इस पर ट्वेंटी वन हुआ था। PATTERN नहीं चेंज हो रहा है, ठीक है। PATTERN नहीं चेंज हो रहा, ना ऑप्शनल हटेगा ना सी साइड हटेगा, सेम, सेम PATTERN पे एग्जाम होगा टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का। उसके अलावा कुछ, अ, कुछ स्टूडेंट, कुछ एस्पिरेंट्स पूछ रहे थे AFFAIRS किस तरह प्रिपेयर करें UPPCS 22 के लिए। देखिए, अ, इसमें वैसे तो बेस्ट है कि आप मंथली से पढ़ें, बेस्ट है कि मंथली से पढ़ें, लेकिन अगर मंथली से नहीं पढ़ना है तो उसको आप इस तरह कर सकते हैं कि जो जनवरी में जो घटनासार आई थी सिक्स मंथली, ठीक है, एक जनवरी, एक, एक जो अभी फ़िलहाल अवेलेबल है एक घटनासार अभी ले लें और एक जो एग्ज़ाम से पहले होगी वो ले लें, तो ये आपका दो सिक्स मंथ, दो सिक्स मंथली लेंगे तो आपका ईयरली प्रिपेयर हो जाएगा। और घटनासार बहुत अच्छा कलेक्शन आता है, घटनासार का वाकई AFFAIRS अच्छा होता है, तो आप घटनासार पे वो कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप चाहें तो वो दो, किसी भी दो का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। अ, दो के कॉम्बिनेशन से क्या होगा, जो चीज़ें एक में नहीं अवेलेबल होंगी वो दूसरे में हो जाएंगी, तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चन उससे फंसने के चांसेस रहते हैं। तो आप चाहे घटना चक्र और परीक्षा मंथन के थ्रू कर सकते हैं, परीक्षा मंथन घटनासार के थ्रू कर सकते हैं।
तो ये ये आप दो मैगजीन्स का वो ले सकते हैं, हेल्प ले सकते हैं दो मैगजीन की। अदरवाइज सिक्स मंथली में दो सिक्स मंथली ले लीजिए, एक जो अभी अवेलेबल है घटनासार या कोई भी सिक्स मंथली, और एक जो एग्जाम से जस्ट पहले अवेलेबल होगी। घटनासार का इस बार भी परफॉर्मेंस अच्छा था, इस बार भी घटनासार से क्वेश्चन अच्छे खासे आए थे। और इनको क्या करें, इनको याद कैसे करना है कि इनके वन लाइनर नोट्स बना लें, वन लाइनर नोट्स बना लें। और एक एक तो जो आपका जो मैगजीन्स में अवेलेबल है, दूसरा जो आपका यूपी स्पेशल होगा उसको भी बहुत कायदे से करना है। यूपी स्पेशल ARANT AFFAIRS से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, फेस्टिवल और तमाम चीज़ों के बारे में, white Ramsar sites and all, इसका वन लाइनर नोट्स बनाएँ और उनको मैक्सिमम रिवीजन दें। इस तरीके से आप ARANT AFFAIRS को प्रिपेयर कर सकते हैं। पहली प्रायोरिटी मंथली, पहली प्रायोरिटी मंथली, लेकिन अगर मंथली अभी तक नहीं किया है तो कोई बात नहीं, आप कोई एक सिक्स मंथली कलेक्शन फिलहाल आज की डेट में उठा लें और फिर जब एग्ज़ाम करीब आने वाला हो तो सिक्स मंथली फिर से ले लें। अदरवाइज़ दो किसी भी ईयरली से पढ़ लें। ये, ये कोई भी कॉम्बिनेशन आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन किसी भी तरीके से आप बना के, जो, जो, जो एम है वो ये कि मैक्सिमम ARANT AFFAIRS के क्वेश्चन आप कर पाएँ, क्योंकि थर्टी, अराउंड थर्टी क्वेश्चंस तक जाते हैं, थर्टी थर्टी फाइव क्वेश्चंस तक ARANT AFFAIRS के। UPPCS में ARANT AFFAIRS बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली वन लाइनर टाइप, ठीक है। तो एक इस पर एक वीडियो U P C, UPPCS पे एक वीडियो और बनाएंगे प्रिपरेशन स्टैटिक से रिलेटेड। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। Thank you, thank you very much.